Hello students, welcome to our channel locus point of your career. बेटा हम लोग पिछले लेक्चर में Mechanics के बारे में <coughs> इंट्रोडक्शन की चीज़ें डिस्कस कर चुके थे। अब उसी इंट्रोडक्शन के पार्ट को हम आगे बढ़ाते हुए फोर्सेस के बारे में हमने कुछ देखा था पिछली वीडियो में अपने। आज के लेक्चर में हम थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं कि पिछली बार हमने सिंगल Force की बात करी थी, आज हम बात करेंगे System of Forces या force system कहीं कहीं पर लिखा होता है, ये क्या होता है। तो इसको हिंदी में बोला जाता है बल निकाय। इसको बोला जाता है बल निकाय, मीन्स System of Forces. और दूसरी जो चीज़ आज हम बात करेंगे वो है रिजल्टेंट Force, यानी कि जिसको हिंदी में बोला जाता है परिणामी बल। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनकी मीनिंग समझ में आना बहुत ज़रूरी है कि ये क्या होते हैं, और उसके बाद ही हम Mechanics के आगे के जो रूल्स हैं, नियम हैं, वो पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे। <clears throat> तो आज का इस लेक्चर को मैं स्टार्ट करूं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि लगातार आपको वीडियोस मिलते रहें। लॉकडाउन का समय है, ऑनलाइन स्टडीज़ चलेंगी तो लेक्चर्स आपको लगातार मिलते रहें, कॉन्टिन्यूस मिलते रहें, इसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियोस जो आपको अगर लगता है कि हाँ ठीक है तो आप उसको सेव भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेकर के नोट्स लेते रहिए। प्लस आप वीडियोस को शेयर भी करते रहिए ताकि दूसरों को भी ये कंटेंट मिलता रहे। ओके, तो चलिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो आज के इस लेक्चर में हमने जैसे आपको बताया कि पहले बात की जाएगी बल निकाय, जिसको बोला जाता है System of Forces की। तो System of Forces है क्या? पिछले लेक्चर में हमने जब बोला था Force, तो Force का मतलब था कि एक Force लग रहा था, यानी कि एक बल था। लेकिन किसी ऑब्जेक्ट पर अगर एक से ज़्यादा फोर्सेस लग रहे हों, एक से ज़्यादा बल लग रहे हों, तो ऐसे सिचुएशन में उन सभी बलों को अगर सामूहिक रूप से कोई नाम दिया जाएगा तो वो बोला जाएगा force system या बल निकाय या System of Forces. यानी कि दो या दो से अधिक बलों के समूह को हम बोल देते हैं System of Forces, जो किसी एक वस्तु या पिंड या ऑब्जेक्ट पर लग रहे हों। ठीक है, अब ये तो उसकी डेफिनेशन हो गई कि क्या होता है, लेकिन बल निकाय के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। ठीक है, बहुत सारा इसके तरीके, अलग अलग तरीके के बल निकाय होते हैं। तो System of Forces का Classification जो होता है, वर्गीकरण, इस पे आइए अब हम लोग बात करते हैं कि ये होता क्या है। तो चलिए इसका वर्गीकरण देख लेते हैं, तो जिसको हम बोलते हैं System of Forces, या बल निकाय। System of forces सबसे पहले इसको दो भागों में हम डिवाइड करते हैं, यानी कि दो कैटेगरीज में इसको हम कैटेगराइज कर देते हैं। वो क्या क्या हैं आइए वो देख लेते हैं पहले। तो उसमें जो दो कैटेगरीज हैं उसमें से पहली आ जाती है सिस्टम ऑफ Coplanar forces या coplanar force system. Coplanar force system, इसको हिंदी में बोला जाता है समतलीय बल निकाय। ठीक है, समतलीय बल निकाय मतलब कोप्लेनर का मतलब हो गया कि एक ही प्लेन पर यानी कि एक ही तल पर सारे बल लग रहे होंगे, सारे फोर्सेस एक ही प्लेन पर या एक ही तल पर लग रहे होंगे। और जबकि दूसरा हो जाएगा, यहाँ पर कोप्लेनर था तो ऑब्वियस है कि जो दूसरा सिस्टम होगा वो होगा नॉन कोप्लेनर। तो दूसरा हो जाता है non coplanar force system, जिसको हिंदी में बोला जाता है असमतलीय बल निकाय। ये तो दो मेन कैटेगरीज हो गई, ठीक है, दो जो इसकी मेन कैटेगरीज हो गई जिनमें हम इसको बांटते हैं वो हो गए। ठीक है, अब इनके फिर से टाइप्स आते हैं। ठीक, तो टाइप्स में क्या क्या होता है उस पर आगे बढ़ने से पहले हम समझ लेते हैं कि समतलीय बल निकाय और असमतलीय बल निकाय क्या क्या होते हैं। तो समतलीय बल निकाय और असमतलीय बल निकाय को समझने के लिए आप अगर ध्यान दीजिए कि मान लीजिए कोई दो फोर्सेस हैं, ओके, ये कोई F1 force है और एक ये F2 force है। ठीक है, ये इस डायरेक्शन में लग रहा है, ये भी इस डायरेक्शन में लग रहा है। अब देखिए दोनों एक ही प्लेन पर रखे हुए हैं, यानी कि इन दोनों का जो तल है ये एक ही है, और वो तल कौन सा है, वो है इस पेपर का तल।
दोनों इसी पेपर के तल पर लग रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों हो गए समतलीय बल, ठीक है। दो हैं तो दो या दो से अधिक बल जब एक साथ लग रहे होते हैं तो उन्हीं को हम बल निकाय बोलते हैं। तो ये तो हो गया समतलीय बल निकाय। इनकी दिशा से मतलब नहीं है, ये हो सकता है ऐसे लग रहे हों, ठीक है। अभी हम इनको बोल सकते हैं ये समतलीय बल है। क्यों? क्योंकि दोनों इस पेज पे जिस पे मैंने लिखा था, इस पेज के तल पर हैं, दोनों का तल एक है, ठीक। लेकिन अगर इनमें से एक बल को हम ऊपर उठा देते हैं, एक बल नीचे है या आगे पीछे इस तरह से लग रहे हैं, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, अब इनके तल अलग अलग हो गए, ठीक है। देखिए F1 जो है ये कागज़ के तल पर है, जो नीचे जिस पर मैं लिख रहा था उस कागज़ के तल पर है, लेकिन F2 अब जो है ये इसका तल अलग हो गया, ये तल ऊपर आ गया। तो इन दोनों को अब हम असमतलीय बल बोलेंगे क्योंकि इन दोनों के तल अलग अलग हो चुके हैं, ठीक है। ये उम्मीद कर रहा हूँ कि इससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि समतलीय और असमतलीय बल क्या होते हैं। तो जब ये असमतलीय हो गए तो इन दोनों बलों को अगर एक साथ हमें कोई नाम देना हो तो हम बोलेंगे ये असमतलीय बल है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अभी मैंने दिशा की कोई बात नहीं की है, ये अगर ऐसे भी होता तो भी ये असमतलीय बल है, ठीक है, क्योंकि देखिए F2 ऊपर है, F1 नीचे है, ठीक है, दोनों के तल अलग अलग हैं। अगर दोनों एक ही जगह पर होते तो चाहे जैसे भी लग रहे हों ये समतलीय बल होते, ठीक है। लेकिन जब आगे पीछे हैं तो या अलग अलग जगह पर हैं तो इनको हम बोलेंगे असमतलीय, ठीक। इसी चीज़ को अगर और अच्छे से हम समझना चाहते हैं तो चलिए एक बार फिर से इस पर ध्यान देते हैं। एक दूसरे डायग्राम से मैं आपको समझाता हूँ। एक बॉक्स हम कंसीडर करते हैं, जैसे हमारा कमरा होता है, रूम जिसमें हम रहते हैं, ठीक है। हमारे कमरे में कितनी दीवारें होती हैं? चार दीवारें होती हैं, ठीक है। अगर तल की बात करें तो हमारे कमरे में कितने तल होते हैं, तो हम बोलेंगे कि कितने समतल होते हैं, तो चार समतल होते हैं। सॉरी, देखिए मैं अभी आपको बताता हूँ, चार नहीं छह समतल होते हैं। कौन कौन से होते हैं? देखिए ये अगर कमरा है या बॉक्स है तो इसमें देखिए एक तो इधर वाली ये दीवार हो गई, यानी कि ये एक समतल हो गया, ये दूसरा समतल, ये तीसरा समतल, ऊपर ये चौथा समतल, जो बाहर सामने हमारी तरफ दिख रहा है ये वाला, ठीक है, ये पांचवा समतल और एक इसके पीछे वाला यानी कि छठा समतल। तो ये अलग अलग तल हो गए, समतल, अलग अलग प्लेन्स हो गए, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं कि कोई बल इस तरह से लगे कि वो किसी एक ही तल पर लग रहा हो, ठीक है, एक ही तल पर, एक ही तल का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए ये जो साइड वाला तल है, ठीक है, हम इसकी बात करते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि ये इसी पर कोई एक बल लग रहा है, मान लीजिए ये 1 2, ये है 3, ये है 4, आगे वाला जो हिस्सा है ये है 5 और पीछे वाला है 6। ठीक है, तो अभी हम जो 1 वाला हिस्सा है, ये वाला समतल, समतल 1 जो है, हम इसकी बात करते हैं। मान लीजिए इस समतल पर कुछ बल लग रहे हैं, जैसे ये कोई हो गया F1, यहाँ पर लग रहा है F2, ये लग रहा है F3। ये सारे के सारे बल, इनका जो तल है वो कौन सा है, पहला वाला। यानी कि इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि इन बलों की जो क्रिया रेखा है, यानी कि line of action of forces है F1, F2, F3 की, ये लाइन ऑफ एक्शन जो है ये उसी प्लेन पर ही है, उसी प्लेन से पास हो रही है। ध्यान रखिएगा, अगर किसी बल की लाइन ऑफ एक्शन, Force की लाइन ऑफ एक्शन उस प्लेन को भेदते यानी कि उसमें छेद करते हुए आर पार जा रही है तो वो उसका तल नहीं हुआ। ठीक है, जिस तल पर बल होता है उसको भेदते हुए बाहर नहीं निकलेगा, बल्कि उसी पर ऐसे लग रहा होगा। ठीक है, ऐसे मान लीजिए कि अगर ये बल है तो ये उसी प्लेन पर लेटा हुआ है। ठीक है, तो ये देखिए F1 हो गया, F2 हो गया, F3 हो गया, ये सारे के सारे इसी प्लेन पर लेटे हुए हैं, मतलब इसी प्लेन पर इनकी लाइन ऑफ एक्शन है। तो F1, F2, F3 जो हो गए ये हो गए कोप्लेनर या समतलीय बल। ठीक है, इन्हीं को बोलेंगे हम समतलीय बल। अब क्योंकि ये ज़्यादा है दो से तो ये हो गया बल निकाय, क्योंकि दो या दो से अधिक बल लग रहे हैं तो हम इसको बोल देते हैं बल निकाय। ये तो हो गए समतलीय बल। लेकिन अगर हमने एक ये लगा और दूसरा हो गया, मान लीजिए हम इसके सामने वाला यानी कि इधर वाला जो ये प्लेन है ये ले लेते हैं, यानी कि साइड नंबर जो 2 है इसकी, ठीक है, अब ये सेकंड वाला हो गया। ठीक है, ये इधर वाली ये दीवार है, इधर वाली ये है। अब हमने कुछ फोर्सेस इस पर भी लगा दिए, मान लीजिए ये हो गया F4, ये है F5 और ये है F6। तो अगर केवल इनकी बात करें तो ये Coplanar forces हैं, केवल इनकी बात करें तो ये भी आपस में, ठीक है, ये भी आपस में कोप्लेनर हो गए, मीन्स समतलीय हो गए।
तो फिर असमतलीय का क्या मतलब हुआ वो देखिए, अगर हम केवल और केवल बोलें कि F1, F2 और F3 ये तीन बल, तो ये कैसे हैं? कोप्लेनर, और इसको हिंदी में बोल सकते हैं समतलीय। ठीक है, इसी तरह से F4, F5 और F6 ये भी कोप्लेनर हैं, क्योंकि तीनों एक ही प्लेन पर लग रहे हैं, यानी कि समतलीय हैं। लेकिन अगर हम बोलें कि इस पूरे उसमें जो लगने वाले बल हैं, मतलब F1, F2, F3, F4, F5, F6, इनको हम एक साथ बोलें तो F1, F2, F3, F4, F5, F6, अगर इन सबको हम बोलें कि ये कैसे बल हैं तो हम कहेंगे ये नॉन कोप्लेनर सिस्टम है या असमतलीय है। ठीक है, अगर इन सारे को हमें एक साथ नाम देना होगा तो हम कहेंगे ये असमतलीय है, जबकि F1, F2, F3 इस प्लेन के हैं तो ये आपस में कोप्लेनर हैं, F4, F5, F6 ये तीनों आपस में कोप्लेनर हैं। लेकिन अगर सबको कंबाइन कर दे तो ये नॉन कोप्लेनर है, क्योंकि इस पूरे बल निकाय में से, यानी कि इस SystemOfForces में से तीन फोर्सेस अलग प्लेन पर हैं, ये तीन फोर्सेस अलग प्लेन पर हैं। ठीक है, तो ये तो मतलब हो गया समतलीय और असमतलीय, यानी कि कोप्लेनर और नॉन coplanar forces जो मतलब होता है। ठीक है, इसके बाद देखिए अब इनसे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गए कि Coplanar forces क्या होते हैं, नॉन कोप्लेनर क्या होते हैं। अब इसके बाद इनको फिर से हम डिवाइड करते हैं कुछ पार्ट्स में। उसमें से जो मेन है वो मैं आपको फिर से बताता हूँ। देखिए Coplanar forces में जो सबसे पहला आ जाएगा वो आ जाता है coplanar concurrent force. Coplanar concurrent forces, जिसको बोला जाता है समतलीय, Concurrent मतलब संगामी, ठीक है, एक तो ये हो गया। अब कोप्लेनर Concurrent हो गया, तो फिर दूसरा क्या आ जाएगा? दूसरा आ जाएगा कोप्लेनर Non concurrent, मतलब समतलीय असंगामी। और जो तीसरा आ जाता है वो होता है कोप्लेनर Parallel forces, मीन्स इसको अगर हिंदी में हम बोलेंगे तो समतलीय समांतर बल। ठीक है, अब इनके क्या मतलब होते हैं वो अभी मैं आपको बता दूंगा, तब तक इसके भी टाइप्स नोट कर लेते हैं। असमतलीय बल निकाय, तो जैसे यहाँ पर चले हैं सेम उसी तरह से यहाँ पर भी टाइप्स हम देखेंगे। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं इसके भी टाइप्स। तो इसके टाइप्स की अगर बात करते हैं तो इसमें भी पहला आ जाएगा नॉन कोप्लेनर था, तो ये नॉन कोप्लेनर। अब यहाँ भी Concurrent था तो Concurrent forces, मतलब असमतलीय संगामी बल। अभी संगामी बल क्या होते हैं ये मैं अभी आपको बताता हूँ। इसके बाद आ जाता है नॉन कोप्लेनर, ये तो चल ही रहा है, तो नॉन कोप्लेनर। फिर इसके बाद क्या था, नॉन Concurrent, तो ये हो जाएगा non concurrent forces, means असमतलीय असंगामी बल। और तीसरा, जैसे यहाँ कोप्लेनर में पैरेलल था तो ऐसे ही नॉन कोप्लेनर में Parallel forces, तो नॉन कोप्लेनर Parallel forces मतलब असमतलीय समांतर बल। ये होते हैं बल निकाय यानी System of Forces अलग अलग टाइप के। ठीक है, आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप स्क्रीन, और फिर मैं इस लेक्चर को आगे बढ़ाता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया Classification पूरा System of Forces यानी बल निकाय का। ठीक, अब इसको थोड़ा डिटेल में हम समझते हैं कि ये क्या क्या होते हैं, एक एक टाइप को लेकर के चलते हैं। उसके भी पहले हमको जो चीज़ समझनी है उस पर हम फोकस कर लें, तो कुछ मीनिंग समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि Coplanar forces क्या होते हैं, तो Coplanar forces मैंने बोला था कि वो forces हैं जो एक ही प्लेन पर होते हैं। उसी तरह से संगामी या असंगामी बल वो होते हैं जो एक ही पॉइंट पर लग रहे होते हैं। जैसे ये लगा F1, ये लगा F2, ठीक है, फिर ये लगा F3, ठीक, और मान लीजिए F4 इस पर कोई लग रहा है, वो भी यहीं कहीं पर लग रहा है आके। ये सारे के सारे बल, इनकी लाइन ऑफ एक्शंस जो हैं ये किसी एक कॉमन पॉइंट यानी कि इस पॉइंट पर आकर के मिल रही हैं। ठीक है, सारे बल, जितने भी बल उस सिस्टम में हैं, उनकी जितने भी forces हैं उन सबकी लाइन ऑफ एक्शंस किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट से होकर के पास हो रही हैं सबकी। ध्यान रखिएगा, ये कंडीशन है कि जितने भी forces हैं उन सबकी लाइन ऑफ एक्शन अगर किसी एक पॉइंट से पास हो रही है तो उन बलों को या उस force system को हम बोलते हैं Concurrent force system या संगामी बल निकाय। तो यहाँ पर ज़रूरी क्या है कि उन सभी बलों की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो एक ही पॉइंट से पास हो रही हो। ठीक है, तो या एक ही बिंदु पर कार्य करने वाले बल जो होते हैं वो होते हैं संगामी बल। देख लेते हैं एक बार, इसको भी समझ लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए, कोई Force उसको हम कैसे शो करते हैं। मान लीजिए ये कोई F1 force है, तो इसकी लाइन ऑफ एक्शन क्या हो सकती है? लाइन ऑफ एक्शन मैंने आपको बताया था कि जो Force का एरो होता है इसी को हम आगे पीछे अगर बढ़ा दें तो ये होती है लाइन ऑफ एक्शन, यानी बल की क्रिया रेखा। ठीक है, और इसी की हम बात करते हैं, इसको हम कितना भी आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो लाइन ऑफ एक्शन की कोई लिमिट नहीं है। ठीक, अब ये तो हो गई लाइन ऑफ एक्शन। तो अगर कोई एक बिंदु है ये, ठीक है, इस बिंदु पर एक तो बल लग रहा है F1, तो देखिए F1 की लाइन ऑफ एक्शन इसी बिंदु से पास हो रही है। एक कोई लग रहा है यहाँ से F2, तीसरा कोई लग रहा है जो बाहर की तरफ लग रहा है F3। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी और वो थी law of transmissibility of forces. ठीक है, वो क्या थी? लॉ ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी ये कहती है, बलों की स्थानांतरणशीलता का सिद्धांत जो था वो ये कहता है कि किसी भी बल को उसकी क्रिया रेखा पर आगे या पीछे हम शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन बल का मैग्नीट्यूड यानी परिमाण और उसकी डायरेक्शन को चेंज नहीं करेंगे। तो ऐसा करने से उसके इफेक्ट पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर ये F3 है, ठीक है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये था F1, ये लग रहा था F2, ठीक है, F3 जो यहाँ पर लग रहा था इसको हम लाइन ऑफ एक्शन अगर बढ़ा दें पीछे, तो अब हम इसको ऐसे भी दिखा सकते हैं कि ये F3 वहाँ से हट के यहाँ पर लग रहा है। ठीक है, तो अब हम इसको यहाँ से हटा दें और यहाँ पर लगा दें तो ये और ये दोनों समान हो जाएंगे, एक बराबर इफेक्ट देंगे। बहरहाल ये तो उससे आ गया। अब ये जो F1, F2, F3 हैं, F1, F2, F3 यहाँ पर भी यही हैं संगामी बल या Concurrent forces। क्यों हैं ये Concurrent forces? क्योंकि ये सारे के सारे forces जो हैं ये किसी एक पॉइंट से ही पास हो रहे हैं, इनकी लाइन ऑफ एक्शन किसी एक कॉमन पॉइंट से पास हो रही है। ठीक है, तो ये हो गए संगामी बल। अब आती है बात कि संगामी तो पता चल गया, समांतर बल क्या होते हैं? समांतर हमको पता है, अगर कोई दो बल एक दूसरे के समांतर लग रहे हैं, अभी हमने दिशा की डायरेक्शन की बात नहीं की है, मान लीजिए ये कोई F1 है और ये है F2, तो ये दोनों जो forces हैं ये क्या हैं? ये हैं Parallel forces. Parallel forces हो गए, या फिर इन्हीं को हम बोल सकते हैं समांतर बल।
ठीक है। और इसी तरह से अगर हम डायरेक्शन चेंज भी कर दें, मान लीजिए एक इस तरफ लग रहा है और एक इस तरफ लग रहा है, ठीक है, तो भी ये हो गए समांतर फोर्सेस, ये भी हैं Parallel forces या समांतर बल, ठीक है। बस ध्यान क्या रखना है कि जब दोनों समांतर बल जो हैं, Parallel forces जो हैं, उनकी डायरेक्शन जब सेम होती है तो इनको हम बोल देते हैं like forces, parallel like forces, और ये क्या हो जाएंगे पैरेलल अनलाइक फोर्सेस, मतलब एक जैसे दोनों हैं, ये थोड़े से इनकी डायरेक्शन अलग है, ठीक है। तो ये पैरेलल में भी दो टाइप आ जाते हैं, लाइक और अनलाइक, ठीक। ये तो कुछ बेसिक चीज़ें हो गई। अब पूरा जो force system की हमने बात करी थी, जो अभी मैंने आपको पूरा Classification ये बताया था, ठीक है, इसको एक डायग्राम से समझ लेते हैं कि ये है क्या, ये सारे के सारे टाइप्स कैसे कैसे हो सकते हैं, कहाँ लग सकते हैं। तो इसको फिर से हम एक बार एक बॉक्स की मदद से समझ लेते हैं, क्यूब की मदद से इसको समझते हैं। तो फिर से हम एक क्यूब यानी कि एक बॉक्स ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहला जो था Coplanar force system, coplanar की अभी हम बात कर रहे हैं खाली। तो कोप्लेनर में जो तीन टाइप थे वो थे coplanar concurrent, coplanar non concurrent और कोप्लेनर Parallel force, यानी कि समतलीय संगामी, समतलीय असंगामी और समतलीय समांतर बल। तो अभी हम केवल इन्हीं की बात करते हैं, ठीक है। तो समतलीय बल जो है ये मैंने आपको बताया था, इस ब्लॉक की कोई भी एक साइड अगर हम ले लें, कोई भी एक समतल ले लें, मान लीजिए सामने वाला ही हमने ले लिया, ठीक है, तो इस पर लगने वाले जो फोर्सेस होंगे, ठीक है, जैसे F1 ये हो गया, ठीक है, फिर यहाँ पर लग रहा है कोई F2, ये हो गया F3, ये लग रहा है F4, तो चलिए इस क्यूब का एक कोई फ्रंट फेस हमने ले लिया, उस फ्रंट फेस पर ये F1, ये F2, ये F3 और ये F4, ये चार फोर्सेस लग रहे हैं। ये सामने वाला फेस है, ठीक है। तो सामने वाले फेस पर ये चार फोर्सेस लग रहे हैं। ये सभी देखिए एक ही तल पर हैं, इनका समतल सामने वाला जो प्लेन है वही है। तो ये क्या हो गए, कोप्लेनर हो गए, ठीक है। कोप्लेनर तो ये हो ही गए, जिनको हम बोल सकते हैं समतलीय, क्योंकि सारे के सारे बल एक ही तल पर लेटे हुए हैं, इनकी जो लाइन ऑफ एक्शन है उसी पर पड़ी हुई है पूरी, ठीक है। अब ये सारे के सारे एक ही पॉइंट से पास भी हो रहे हैं, ठीक है, इनकी लाइन ऑफ एक्शन एक ही पॉइंट से पास हो रही है, जितने भी फोर्सेस यहाँ पर हैं सबकी। तो ये क्या हो गए, Concurrent भी हो गए, इसको क्या बोलेंगे, संगामी। तो ये हो गए कोप्लेनर Concurrent forces या समतलीय संगामी बल, ठीक है। अब हमको देखना है कि समतलीय असंगामी बल क्या होते हैं। तो फिर हम इसके मान लीजिए फ्रंट फेस को ही फिर से एक बार ले लेते हैं। ये कोई भी साइड हम एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। ये एक कोई समतल ले लिया हमने इसका, ठीक है। इसके तल पर किसी एक तल की बात कर रहे हैं तो सामने वाला ही हम फिर से मान लेते हैं। अब फोर्सेस इस तरह से लग रहे हैं कि कोई ये लग रहा है F1, ये कोई लग रहा है F2, इधर कोई लग रहा है F3, यहाँ पर कोई है F4। अब इन फोर्सेस की अगर बात करें तो देखिए सारे के सारे जो बल ये फोर्सेस हैं ये कोप्लेनर तो हैं, क्योंकि सभी एक ही तल पर लग रहे हैं, तो ये समतलीय तो हैं, ठीक है। समतलीय होने के बाद अगली चीज़ अगर हम देखें इनकी लाइन ऑफ एक्शन, तो इसकी लाइन ऑफ एक्शन को बढ़ाएंगे, हो सकता है ये कहीं आगे जाके F3 से मिल जाए, हो सकता है किसी दूसरी जगह पे जाके F4 की लाइन ऑफ एक्शन से मिले, किसी तीसरी जगह जाकर के F2 से मिले, लेकिन कोई भी ऐसा एक कॉमन पॉइंट नहीं होगा जहां पर ये चारों बलों की लाइन ऑफ एक्शन यानी कि क्रिया रेखा मिल रही हो। तो सारे बल जो यहाँ पर हैं इस सिस्टम में, अगर इनकी लाइन ऑफ एक्शन किसी कॉमन पॉइंट से यानी एक ही पॉइंट से पास नहीं होती है, तो इनको हम क्या बोलेंगे, Non concurrent, Non concurrent या असंगामी।
ठीक है, Parallel forces क्या हो जाएंगे? तो अब मान लीजिए इसी फेस की हम फिर से बात कर लेते हैं कि एक ये लिया हमने, ये प्लेन, ठीक है, इस पर कुछ फोर्सेस इस तरह से लग रहे हों। मान लीजिए ये लगा F1, यहाँ पर लग रहा है F2, जो F1 F2 parallel है, और F3। ठीक है, तो ये तीनों फोर्सेस देखिए पहले तो एक ही प्लेन पर हैं तो ये हो गए कोप्लेनर, मीन्स समतलीय। फिर ये एक दूसरे के पैरेलल हैं तो हो गए पैरेलल या समांतर फोर्सेस। ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है कि इस डायग्राम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर F1 and F3 को अगर हम बोलेंगे तो ये हैं पैरेलल लाइक फोर्सेस, और F1, F2, F3 को अगर एक साथ बोलेंगे तो ये पैरेलल तो हैं, कोप्लेनर भी हैं, पैरेलल भी हैं, लेकिन ये अनलाइक हैं। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन अलग हो जाती है तीनों की। F1 और F3 की तो एक डायरेक्शन है, तो ये दोनों कोप्लेनर पैरेलल लाइक फोर्सेस हैं, लेकिन अगर तीनों को एक साथ देखा जाए तो इनकी दिशाएं अलग अलग हैं, तो ये कोप्लेनर पैरेलल अनलाइक फोर्सेस हो जाएंगे। ये तो है कोप्लेनर के लिए। ठीक है, ये पूरा जो है कोप्लेनर सिस्टम हो गया। अब नॉन कोप्लेनर की अगर हम बात करें, ठीक है, तो नॉन कोप्लेनर में हमको इसी बॉक्स में दोबारा से देखते हैं। अब हमको इसकी ज़रूरत पड़ेगी समझने के लिए, तो इसको मैं ज़रा एक बार और बनाऊंगा ताकि आपको नोट्स लेने में, स्क्रीनशॉट लेने में आसानी हो जाए। ठीक है, तो अब देखिए ये जो बात कर रहे हैं हम अब नॉन कोप्लेनर की, यानी कि असमतलीय। तो असमतलीय संगामी बलों की बात करनी है। तो असमतलीय में हम पहले तो ऐसे देखते हैं कि कोई एक ये जो पॉइंट है यहाँ से एक बल लगा, ये F1, यहाँ पर कोई लगा F2, ठीक है, नीचे सामने वाले जो प्लेन पर लगा F3, ये लग रहा है F4। तो अब देखिए F1 और F2 इनका जो तल है ये ऊपर वाला यानी कि छत वाला हिस्सा है, ये उस तल पर लग रहे हैं। F3 और F4 सामने वाले प्लेन पर लग रहे हैं जो हमें सामने की तरफ दिख रहा है, ठीक है। तो F1 और F2 जो हैं ये तो कोप्लेनर हैं, लेकिन अगर हम इन चारों की बात करते हैं, जैसे F1 F2 यहाँ पर कोप्लेनर होंगे, F3 F4 coplanar होंगे, लेकिन अगर हम इन चारों की बात करें एक साथ तो F1 F2 का प्लेन ऊपर वाला है, F3 F4 सामने वाले प्लेन पर है, तो ये क्या हो गए, असमतलीय यानी कि नॉन कोप्लेनर, ठीक है, यानी कि ये इसको हम लिख सकते हैं असमतलीय। इतना तो क्लियर हो गया हमसे, ठीक है, ये हो गए असमतलीय। अब ये सारे के सारे इस एक पॉइंट से पास भी हो रहे हैं, तो क्या हो गए, Concurrent forces या संगामी, ठीक है। तो ये हो गए नॉन कोप्लेनर Concurrent forces. अब हमें बात करनी है असमतलीय असंगामी बल, ये क्या होते हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है नाम पर जाइए, असमतलीय यानी कि अगर इसमें देखिए क्या नाम था, असमतलीय नॉन कोप्लेनर यानी कि एक प्लेन पर भी नहीं होंगे, असंगामी यानी नॉन Concurrent तो एक पॉइंट से पास भी नहीं होंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए कुछ फोर्सेस ऐसे लगे, ये लगा F1, ठीक है, ये है F2, यहाँ कहीं पर लग रहा है मान लीजिए F3, ठीक है। फिर सामने जो सामने वाला फेस है इस पर लगा यहाँ पर F4, ठीक है, नीचे वाले पर लगा F5। अब देखिए F1, F2, F3 coplanar हो सकते हैं, लेकिन F1, F2, F3 के साथ अगर F4 को भी हम देखें तो ये नॉन कोप्लेनर हो गए। F5 को भी जोड़ दे तो इसका तल अलग है, इसका तल अलग है, और जबकि इन तीन का तल अलग है। तो ये सारे फोर्सेस एक साथ अगर हम बोलें तो ये हो गए नॉन कोप्लेनर, असमतलीय, सारे के सारे जो फोर्सेस हैं ये किसी एक कॉमन पॉइंट से इनकी लाइन ऑफ एक्शन पास नहीं हो सकती। ये कहीं हो सकता है F1 और F3 की लाइन ऑफ एक्शन मिल जाए, कहीं F1 को आगे बढ़ाएंगे तो F2 की लाइन ऑफ एक्शन से मिल जाएगा, लेकिन F4 से F1 मिल सकता है, कहीं दूसरी जगह F3 मिल रहा है, लेकिन एक ही पॉइंट पर सारे फोर्सेस की लाइन ऑफ एक्शन एक साथ मिल रही हो, ऐसा यहाँ पर संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है। तो ये क्या हो जाएंगे, नॉन Concurrent, क्योंकि सारे फोर्सेस एक साथ एक पॉइंट से पास नहीं हो रहे हैं। ठीक है, अलग अलग जगह कोई एक एक दो दो फोर्सेस मिल सकते हैं, तो इसको हम बोलेंगे असंगामी बल। ठीक, अब तीसरा जो टाइप आता है नॉन, इसमें नॉन कोप्लेनर में, वो था नॉन कोप्लेनर Parallel forces. तो नॉन कोप्लेनर Parallel forces को फिर से एक बार हम डायग्राम बना लेते हैं, क्योंकि नॉन कोप्लेनर है तो हमको हर बार ये क्यूब के थ्रू ही दिखाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें अलग अलग प्लेन्स हमको दिख जाएंगे और अलग अलग प्लेन्स ही यहाँ पर सबसे मेन चीज़ है, क्योंकि हम बात ही कर रहे हैं नॉन कोप्लेनर की, यानी कि जिनके प्लेन एक नहीं है, अलग अलग है। तो ये हो गया देखिए नॉन कोप्लेनर के लिए। अब हम बात करते हैं पैरेलल की। तो नॉन कोप्लेनर Parallel forces क्या होंगे? मान लीजिए ऊपर यानी छत वाले हिस्से पर एक लगा F1, फिर नीचे वाले हिस्से पर लगा कोई F2, सामने वाले पर लगा एक F3 और ये लगा F4। ये सारे के सारे देखिए समांतर तो हैं एक दूसरे के, ठीक है, F1 F3 के समांतर होगा, F4 F3, ये सॉरी ये 2 है, F1 F2 F3 F4 एक दूसरे के समांतर तो हैं, लेकिन F1 लग रहा है छत वाले हिस्से पर यानी ऊपर वाले प्लेन पर, F3 F4 लग रहे हैं सामने वाले प्लेन पर, ठीक है, और F2 लग रहा है नीचे यानी ज़मीन वाले प्लेन पर। तो ये सब एक दूसरे के समांतर तो हैं लेकिन नॉन कोप्लेनर है, यानी कि इनके तल प्लेन अलग अलग हैं। तो ये हो जाएंगे नॉन कोप्लेनर Parallel forces, यानी कि असमतलीय समांतर बल।
ठीक है, इसमें से भी अगर हम बात करें तो F3, F4, F1, F2 इन चारों को एक साथ हम बोलेंगे तो ये पैरेलल में भी अनलाइक Parallel forces हैं, पैरेलल अनलाइक forces हैं, असमतलीय यानी कि नॉन कोप्लेनर पैरेलल अनलाइक। क्यों? क्योंकि F4 की डायरेक्शन अलग है। अगर हम बोलें केवल F1, F3 और F2 तो ये हैं non coplanar parallel like forces, क्योंकि इनकी डायरेक्शन सेम है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा System of Forces. ठीक है, अब System of Forces के बाद हमको बात करनी है परिणामी बल की। तो परिणामी बल के लिए हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे और परिणामी बल के साथ हम कुछ और चीज़ें भी डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। ठीक है, तो अगर वीडियो आपको सही लगा, समझ में आया, तो पहले तो आपको जो काम करना है वो ये कि स्क्रीनशॉट लेकर के नोट्स लेते जाइए। ठीक है, नोट्स अपने बनाते जाइए, ठीक है, ताकि आपको ईजी हो जाए। दूसरी चीज़, वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया तो इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि जल्दी जल्दी वीडियोस Mechanics के भी और दूसरे सब्जेक्ट्स के थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड बाकी चीज़ें भी आपको मिलेंगी इस चैनल पर धीरे धीरे करके। ठीक है, तो आपको वो सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। ठीक है, तो thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।